अब आप आप आधा लीटर दूद लिया है और उसको बालने के लिए लग दिया है और अब हम इसमें डालेंगे थोर आसा इलाइची इलाइची को हमने अच्छे से तोर के डाला है आप चाहो तो इलाइची पाउडर का भी इस्तमाल कर सकते हो इससे बहुत ही बढ़िया एक अब हम दूद को उबाल के इसको गाढ़ा कर लेंगे तो जब यह उबल ही रहा हो तब आप इसमें चार बरेचमत चीनी डाल देना आप अपने हिसाब से चीनी की मात्रा कम्या जाधा कर सकते हो यहां पर हमने लगबग चार बरेचमत चीनी का इस्तमाल किया है और इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे आप ऐसे उबाल के दूद को गाढ़ा कर लेना है और अब हमने यहां पर गरम दूद में तो रहा से केसर घोल के रखा है अब हम उसको अपने दूद में डाल लेंगे केसर डालने से दूद में बहुत अच्छा कलर और प्लेवर आजाएगा जब तक यह आधाना हो जाए तो हमारा दूद अलमोस्स हो गया है और आधा हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे थोर असा कॉन प्लार कॉन प्लार डालने से यह ठिक हो जाएगा बहुत ही गार्णा हो जाएगा जिससे इसका टेस्ट अच्छाएगा यह स्टेप बिल्कुल लेकिन यह गारा अजर हो जाएगा बहुत जाला तो हमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा इसलिए हमने यहां पर कॉन फ्लार यूज किया है आप चाहोट इसको स्किप कर सकते हो जाएगा अच्छे से उबाल देंगे जैसे हमारा कॉन फ्लार स्लड़ी के डालने के सब कुछ एक तंबारी काट के ले लिया है आप इसकी कॉंटिटी थोड़ा जादा ही रखना जिससे की इसका टेस्ट और जादा बढ़ जाएगा यह बहुत ही स्वादिश दढ़ेगा अब ध्यान यह रखना कि दूद को आपको जादा कारा नहीं करना है किसके दूद को ज तो इसको एक उबाल लाने तब हम वेट करेंगे और फिर इसको बंद करके रख लेंगे अब रस्मलाई के बॉल्स बनाने के लिए यहाँ पर हमने दूद को पाड लिया है और इसका छाना बना लिया है तो इसमें हमने सिरका डाल के इसको पारा है आप चाहों तो इसमें न किसी पानी में छोड़ देंगे तो रबर जैसा बन जाएगा इसलिए इसको थोड़ा से ठंडा करके हम छान देंगे अब छानने के लिए यहां पर हमने एक वैसल ले लिया है अब उसमें हम डाल रहे हमारी छनी और उपर से कपड़ा क्योंकि इसको हमें बिल्कुल इसका सारा पानी हमें सोब कर लेना है ताकि इसमें थोड़ा सा भी पानी बचाना रहे हैं चलिए अब इसको छान देते हैं है चैसे अब इसमें थोड़ा सा नौर्मल पानी डालेंगे ताकि जो सिरका विलेगर या फिर नेपू का खटास से वो चला जाए और इसको अच्छे से दुल करके हम निचोड लेंगे ताकि सारा पानी निकल जाए और अब हम इसको उठांते रहे अच्छे से स्क्रीज कर लेंगे तो हम इसको पूरा अच्छे से निचोड लेंगे और थोड़ी दिर के लिए इसको कहीं पर टांग के रख देंगे जिससे कि इसका पानी डिफ होके निकल जाए और हमारे अच्छा सा हार्ट से निकले ऐसे हमने स्क्रीज कर लें इसको चलिए सको कहीं टांग के छोड़ देते हैं तो ऐसे हमने इसको टांग दिया है अब आल्बोस्ट आधा एक घंट इसको हम छोड़ देंगे हमने लग बग अधा लीटर पानी चड़ा लिया है वो शिरा बनाने के लिए जिसमें हम अपने रुक्स गुलो को छोड़ेंगे और इसमें और आप पश्वेत नहीं करना है बस इसको बाला ले ना है ताकि हमारा चीनी गल्जे है और इसमें बाला आप देखिए हमारा चैना रेस्ट हो गया है तब हम इसको निकाल लेंगे और अब हम इसको लगभर 10-15 मिनिट तक नीट कर लेंगे हाथ से तोड़ते हुए और हतेली से मसलते हुए ताकि यह बिल्कुल स्मूध हो जाए आप देख सकते हूं हम अपने हतेली का या पाम का इस समाल कर रहे हैं और इसको यह सी नीट करना है तकि एक स्मूध सा पेस्ट बढ़ जाए इसका तो यह देखिए हमने च्छानों के यह थोड़ा सा पॉंफ्रा डालेंगे इससे कि यह बाइंड करने में एजी पड़े अफिर इसको हम अच्छे से नीट कर लेंगे तो चलिए इने तो आप अगर स्टिट करना चाहो तो इसके भी कर सकते हो क्योंकि आप अगर इसके गोल बॉल बना रहे हो तो यह कोई दिक्कत नहीं करेगा बट अगर आप रस्मलाई के लिए बॉल्ट बना रहे हो तो हलका सा आपको इसको फ्लैट करना पड़ता है चक्टा करना और इसका इलास्टिसिटी जो है वो खतम हो जाया रबर जो इसमें अगर आप इसको अच्छे से नीट नहीं कर रहे होगी तो यह आपको रबर जैसा फील होगा एकदम अच्छाने लगेगा इसलिए इसको आपको अच्छे से रब करना है अपनी हाथिली की मुदद से अच्छे से नीट कर लिया है और हमने तब तक इसको नीट किया है जब तक हमारे हाथ में यह भी ना जाया यह आप देख सकते हो पर हाथ किता शैनी है क्योंकि इससे सारागी छूट जाता है यह दिमिदी में क्योंकि यह पे ओफ प्लो फैट रहता है दूट का तो चलिए अब उसको हम शेप करते हैं तो शेप करने कले हमें थोड़ा सा लोई को काट लिया है और हम इसको अपने हाथ हेली की मदद से गोल गोल ऐसे घुमाते रहेंगे अब देख सकते हो अब टो यह देखिया हम इसको कैसे स्प्रेड कर लिया है हमने हम चानक का सब्भैंख चोक לה से बढ़ेंगे जब इसको हम शेप में डालेंगे पकाएंगे तो यह पि डबल हो जाता है अपनी साईज का इसको हम ने च्टा से रखए आप देखो कैसे हमने शेप कर दिया इसको और यह हमारा पकाने के लिए रेडी है तो चलिए बाकी डो से भी हम बहुत बना लेते हैं तो आप देख सकते हो हमने इस से शेप में रसमलाई को बना के ले लिया है अब जो शीरा हमने चरहाया था पानी और चीनी का वो गरम हो पूरा घुल चुका है अब हम अपने रसमलाई के इसमें डाल देंगे और इसको लगबर 10-15 में तक पका लेंगे यह जब तक डबल हो जाएगा साइज में आप चाहो तो इसको ढखके पका सकते हो और इसको हम ऐसे पका लेंगे तो यह देखिए हमार दूस्तों यह कैसे अपने साइज बढ़ा हो रहा है इनका चेनाव का अब इनको हम दूनों तरफ से अच्छे से यह बहुत जादा सॉफ्ट होता है इसको आपको हलके हांतों से एक दम पलटना है ने तो यह फूर जाए तो यह पूरा पप चुका है और इसको साइज भी डबल हो चुका है और इसको हम आल्मोस्ट 10 मिनिट के लिए रेस्ट कर देंगे इसमें हलका सा ठंडा हो जाए फिर हम इसको अपने दूद जो गाड़ा कियाता है डबडी उसमें डालेंगे तो यह रेस्ट हो चुका है हमारे दूद में डाल देंगे इसको हमें लगभग एक घंडा सोक करके रखना है ताकि इसमें दूद अच्छे से अब्सॉब हो जाए और यह बहुत ही टेस्टी लगेगा अब जितना देर तक इसको सोक करके रखोगे उतना इसका टेस्ट बढ़ेगा तो यह हमारा रस्मलाई तयार है इसको बस हम थोरी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि एब्सॉब कर ले दूद पूरा अच्छे से और यह बहुत ही सॉफ्ट बना है बहुत ही टेस्टी बना है और बिल्कुल स्पंजीने सा नहीं आएगा आपको इसमें तो इसको आएए और सबको खिलाएए और हमें बताना कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी क्योंकि यह बहुत यासानी से बन जाता है और हमारे चैनल को सब्स्राइब करना मत बूलना